नमस्कार साथ्यों इंग्लाइज क्लासिज में आपका स्वागत है आज विजिनिंग की क्लासिश टार्ट करेंगे जिसमें अपन एल्फाबेट सीरीज ट्रिक्स से याद करेंगे जो A से Z तक वर्ड है उनको याद करने की तरीका जैसे ABCD यह तो हमें से अपन बोलते हैं जब X Y Z कितना है 23 24 नहीं 24 25 26 24 25 और 26 पर आता है X Y Z बोलते हैं ना पन X Y Z X 24 पर Y 25 पर और Z 27 पर इनको याद करने के बाद में एक को और याद करना इजोटी याद करना इजोटी ए कितने पर आता है 5 पर जे 10 15 20 और 25 यह कुछ वर्ड है इनको यह तो अपन सबको याद है एक बस इतना सा याद करना इजोटी ए कितने पर 5 पर जे 10 पर O 15 पर T 20 पर और Y 25 पर इसके बाद में जैसे ABCD याद करने का तरीका देखो है को क्या करेंगे जैसे आप लिखवा रहता है तो इसको क्या करेंगे अपन इसको थोड़ा का निच्टे श्मीन कर देंग कि चिलिए खसा कि इस इसको ऐसे कर सकते है इस तरीके से 7 कि इतने पर आता है साथ नमबर पर अब आगे देखते जी ह tutorial एच है एच को याद करने के लिए 8 कैसे होगा कैसे यह आपन है देखेंगे तो याद कैसे आएगा तो देखो कि अब इतना दीकर 28 आई याद करते हैं I कितने पर आता है 9 तो याद करने का तरीका I know I know I know I know I know का मतलब no I know J जे तो आपको पता है ये 10 पे J और के को याद करने का तरीका जमू और कस्मीर कितनी गोले चलती है दस और 11 के और एक तरीके से याद कर सकते जैसे के लिखवा इन दोनों लाइन को अपन किया करेंगे थोड़ा सा करेंगे तो कितना ग्यारा अब याद करते हैं कि एल को याद करने के लिए जैसे क्या होता है एल को याद करने के लिए एल बारा कोई भी लव जब भी एल क्या होता है लव एल का मतलब लव लव में कोई भी चीज क्या हो जाती बारा बज़ाते है प्यार में हमें सा क्या होता है कितने बज़ाते है बारा लव में क्या हो तीन के आगे एक लगाएंगे कितना वाज़ेगा 13 म होगया अब आपके अब न को चौधा तो इसको याद करने का तरीका मन कि मन कितना मन कैसा होता है 13 और 14 मन को याद करने का तरीका 13 और 14 ओ कितने पर लिखा हुआ है 15 ओ याद करने का तरीका 15 इजोटिस याद कर लो 15 अब आता पी पी तो पीक को याद करने का तरीका है कि पीक पानी कितनी बार पी 16 बार पी पानी कितनी बार पी 16 बार पानी पीना कितनी बार है 16 बार पानी पीना कितनी बार है 16 बार पी, अब आता है क्यू, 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 क्यू को याद करने का तरीगा, कोसर नूमर सत्रा, कोसर नूमर सत्रा, खत्रा, कोसर नूमर सत्रा में क्या है, खत्रा, अब अगला, आर, आर को याद कने का तरीका रानी रानी कितने के होती है? 18 की क्योंकि सूरज कितने का? rose T कि टकवरेंटीigare कि तुटी dettacular कर्लो क्यों यू यहाद करने का तरिगा यूव यूव उव कितने का होता है 21 का 21 का होता है चैने होता अब याद करते हैं V, V को याद करने का तरीगा, विक्ट्री, विक्ट्री में इस तरीगे से लिखते हैं अपन, विक्ट्री में क्या करते हैं, दो, दो से दो, बाइस, विक्ट्री, बाइस, अब याद करते हैं, डबलू, डबलू देखो, डबलू को अपन उल्टा एक्स वाई जैट एक्स तो आपको पता है 24 वाई कितने पर 25 जैड कितने पर 26 याद हुए या नहीं हुए तो अपने वापस पटापट करते हैं एबी सीडी कितने पर एक दो तीन चार एक्स वाई जैड चौबिस पत्चिश इजोटी याद कर लो यह तो इफ नहीं हो तो एपंच ये तैन ओ पंद्रा टी 23 फैटीस एप में क्या करना है थोड़ी से लैंग किसने ट्रिक्स याद कर लो 7 जी सेवन संभी लन तो याई लाइन किसलो दी सेवन एच एच को क्या करेगे थोड़ दॉट करेंगे एड़ क्या चोनीको легी बढ़ेकर से लिज़े लब लॉब में क्या हो जाते हैं कि प्यार में क्या कि वारा कि मैं में क्या करना है एम को फोड़ा तृस्य करेंगे यह नॉम्र बादेंगे एन मंद तेरा 14 मं पानी कितनी बार पिना है 16 वार क्यों कोशन नमबर 17 नमबर 17 ऑस रानी कितने की होती है 18 की सूरज कितने का इस तरीकिये से कुछ अबन क्या करेंगे यह कॉंपेटिशन क्लास में अगर आपको यह वर्ड सीधे याद होंगे तो एक्जाम में क्या होगा जब दिखेगा आपको नमबर लिखेवे होंगे तो पता चल जाएगा किस तरीके से वह मैच कर रहा है तो इंग्लास क्लास में अगर यह रिजिन क्लास अच्छी लगी हो तो लोगों को कहो वीडियो आया धन्निवाद